दमश्कार आप देख रहे हैं युक्चर्ण और मैं हूँ आपके साथ खुश्वसिक आईए एक नशे डालते हैं कि बॉलिवुड में क्या चल रहा है 2019 से पाकिस्तान में इंडियन फिल्म की स्क्रीनिंग पर पूरी तरह से मैन लग गया है हाला कि इसके बाद भी वहाँ के दर्शकों की पहली पसंद भारती फिल्मे ही है कई अवसर पूर पाकिस्तानी आएक्टर्स भी इस बात का सपोर्ट करते नजर आए है खाली में पाकिस्तानी एक्टर फैसल कुरेशी का कहना है कि उनके मलक में भारती फिल्म में जरूर रिलीज होनी चाहिए इससे मात रही वहां कि इंडरस्टी में ग्रोध देखने को मिलेगा बेन हटाने से इंडरस्टी को 600 से 700 करोड तक का फायदा भी होगा रिपोर्ट्स के मताविक फैसल कुरेशी ने कहा कि वो सच्चे देशवक्त है लेकिन अगर पाकिस्तानी सिनेमा चलाना है तो भारती फिल्मों की स्क्रिनिंग करना बहुत जरूरी है उन्होंने कहा ऐसा कहने में बहुत स्वार्थी हो रहे हैं क्योंकि पाकिस्तानी दर्शुक भारती फिल्में ही देखना चाहते हैं सरकार उन पर अपनी मनमर्ची नहीं थोप सकती है उन्हें भारत के साथ रिष्टे सुधारनी के लिए काम करना चाहिए पिछले मनें बॉलिवूड में कई सरेप्री शादी के बंधन में बढ़े अरवास खाम से लेकर प्रंडीप उद्डा ने अपने लाइफ पार्टनर को चुना किसी ने निकाह किया तो वहीं किसी ने मैताई रीती रिवास से शादी की वहीं अब नए साल के मौके पर बॉलिवूड के एक फेमस कबल की शादी की खबरे सामने आई है जो जल्दी साथ फेरे लेने जा रहे हैं हम बात कर रहे हैं एक्ट्रेस रकुल प्रीट सिंग और एक्ट्रेस और प्रोडूसर जैकी भगनानी की निवी यर के मौके पर रकुल प्रीट सिंग और जाकी भगनानी के फेंस को गुड़ न्यूज मिली है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रकुल प्रीट सिंग और जाकी भगनानी अगले महिने यानि 22 फरवरी 2024 को शादी के बंधन में बनने वाले हैं हाला कि कपल की ओर से कोई ओफिशिल एलान अभी तक नहीं किया गया है इतना ही नहीं रिपोर्ट्स में खुलासा किया गया कि ये कपल डेस्टिनेशन वैडिंग करने वाला है दोनोंने अपनी शादी के लिए खूपसूरज शहर गोवा को चुना है पूरे वर्णी बीते दिन साल 2023 को अलविदा कहतिया है और इसी के साथ नए साल का जोश के साथ स्वागत भी किया पॉलिवुड के तमाम सेलविटीज ने भी नए साल का गर्म जोशी के साथ वैलकम किया वहीं बी टाउन की मौस्ट पॉपुलर एक्ट्रेस करीना कपूर ने भी अपने पती सैफ अली खान और दोनों बेटों तैमूर और जे संग नए साल का जश्न मनाया एक्ट्रेस ने इसकी जलग भी अपने इंस्टाग्राम स्टोरीज पर शेयर की है करीना कपूर खान ने साल 2023 को अलविदा कहते हुए निव यर का वैलकम करते हुए अपने इंस्टाग्राम पर फैमिली संग अपनी तस्वीरे पोस्ट की है फोटो में एक्ट्रेस कलरफूल वैलविट शरारा सूट पहने बेहदी खूपसूरत लग रही है उन्होंने बालों में रेड रोस लगाया हुआ है और डेवी मेकप किया हुआ है करीना ने अपने बालों को जूडे में बांच कर अपना लुक कम्प्लीट किया है करीना की पती और एक्टर सैफ अली खान वाइड शर्ट और मनार्ट टाई के साथ सूट बूट में काफी हैंडस अप लग रहे हैं पहली तस्वीर कपल की मिरर फाई है वहीं दूसरी तस्वीर में सैफ और करीना अपने दोनों बच्चों तैमूर और जे संग नजर आ रहे हैं जहां तैमूर सूट बूट में काफी प्यारे लग रहे हैं तो वहीं जे ब्लू स्वेटर में काफी क्यूट लग रहे हैं वहीं सेप और करेना अपनी फोटोस लिख करने में बिजी दिख रहे हैं। पहली तस्वीर को शियर करते हुए जान जान एक्टर ने कैप्शिन में लिखा क्या आप तयार हैं? हम तो तयार हैं। दूजरी फोटो मेर्न ने लिखा फ्रेम किया हुआ 31-12-2030 शारू खान ने साल 2030 में बैक टू बैक तीन फिल्में दी। साल के शुरुआत में उन्होंने पठान के साथ की, फिर जवान को लेकर आए और रंत में डंकी रिलीस की। हाला कि शारू खान हिट फिल्मों के हैट्रिक मराने से चूक गए। पठान और जवान ने बॉक्स ओफिस पर शानदार विजनस किया। दोनों फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर कई सारे रिकॉर्ड तोड़े। S.E.U.M.E. डंकी के साथ भी थी। लेकिन फिल्म ने निराश किया। डंकी घरीरू बॉक्स ओफिस पर आगे बढ़ने के लिए पहले दिन से संगर्श कर रही है। फिल्म में ओपनिंग डेपर 29.2 करूर के साथ खाता खोला था। साल 2023 में ये शैरु खान की सबसे कम ओपनिंग वाली फिल्म है। वहीं अब डंकी ने रिलीस के 11 दिन पूरे कर लिये हैं। लेकिन बिजनस में कुछ खास बढ़ोत्री देखने को नहीं मिल रही है। अम्री शर्मा के दुलहनिया और बद्रिनाद के दुलहनिया के बाद अब करन जोहर ने। फिर एक बार इस फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म दुलहनिया 3 के लिए वरुन धवन से हाथ मिला लिया है। हाला कि फिल्म में आलिया भट के होने पर अब भी सवाल है। हाली में आये बॉलिवुड हंगावा के रिपोर्ट के अनुसार करन जोहर के धर्मा प्रोडेक्शन के बैनर तले दुलहनिया 3 के तैयारी शिडू हो चुकी है। इस फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म में वरुन धवन ही लीड रोल में निज़राएंगे। हाला कि फीमी लीड में बदलाव किया जा रहा है। करन जोहर दुरहनिया 3 से एक नई चेहरे को लॉंच करेंगे। रिपोर्ट में सूतरों के हवाले से लिखा गया कि फिल्म को पिछली दो फिल्मों के डायरेक्टर शिशांक खेतान ही डायरेक्ट करेंगे। वरुन धवन, करन, जोहर और शिशांक ने मिलकर कई आइडियास पर विचार किया है जिसके बाद अब स्क्रिप्ट फाइनल हो चुकी है। फिल्म की शूटिंग इस साल यानी 2024 में होगी। बेकर्स ने फिल्म के लिए फ्रेश चेहरे की तलाश मिश्रू कर दी है जो वरुन धवन के साथ नज़र आएगी। इस रिपोर्ट से साफ है कि नए चेहरे के आने से आलिया भड का फिल्म में होना मुश्किल है। फिल्म को साल 2025 में रिलीस किया जा सकता है। बॉलिवुट से जुड़ी ऐसी खबरों को देखने के लिए वने रिए हमारे साथ युक चरन पर।